ऑल इंडिया रेडियो के श्रीनगर, जम्मू और लेह स्टेशनों से पेश होता है हफ्तावार program JK Bank Diary.
तज़किराए रोज़ शब और फ़िक्र ज़िंदगी। फ़िक्र ज़िंदगी। JK Bank Diary, JK Bank Diary, JK Bank Diary, JK Bank Diary.
इतवार 2 जुलाई और JK Bank Diary का ताज़ा शुमारा लेकर हम हाजिर। आप सबका program में खैर मकदम और हार्दिक अभिनंदन।
आज की स्मार्ट दुनिया में JK Bank की स्मार्ट सेवर डिपॉजिट स्कीम का फायदा उठाएं। अपने सेविंग्स और करंट अकाउंट में पड़े हुए फंड्स को मुनाफे में बदलें। आज ही अपने नजदीकी JK Bank की ब्रांच में जाएं और smart saver term deposit scheme के बारे में जानकारी हासिल करें। J&K Bank, आपका अपना बैंक।
program में शामिल रहेंगे कई अहम मौज़ूआत, लेकिन शुरुआत इदारिया से।
ट्रैफिक कवानीन की पासदारी और उन पर अमल करना हम सब पर फ़र्ज़ है, क्योंकि इनका ताल्लुक हमारी सलामती के साथ है। ज्यों ज्यों ज़माने ने तरक्की की तो हमारे मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट में भी बतदरीज इजाफा होता गया और नतीजतन हम ज़माने की रफ्तार से कदम मिलाकर चलने के काबिल हो गए। लेकिन गाड़ी का हसूल अभी भी बहुत सारे दोस्तों के लिए ख्वाब और ख्वाहिश तक ही महदूद है, जबकि आज के ज़माने में ये एक अशद ज़रूरत बन गई है। JK Bank ने हमेशा आपकी ज़रूरतों का एहसास करते हुए इन सब चीज़ों को आपके लिए काबिल हुसूल बनाकर यहाँ की मुआशी, इक़्तिसादी और समाजी तरक्की में अपना कलीदी रोल निभाया है। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि बढ़ते ट्रैफिक दबाव से ट्रैफिक जाम और हादसात में भी इजाफा हुआ है, जिससे कीमती जानें ज़ाया हो रही हैं। और मुशाहिदे में आया है कि ऐसे वाक़यात का इल्ज़ाम अक्सर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के ऊपर डाला जाता है, जो कि सरासर नाइंसाफ़ी है। अगर हम मकामी, कौमी या आलमी सतह पर ट्रैफिक हादसात की वजूहात को एनालाइज करें तो चार वजूहात सर फहरिस्त हैं। रैश ड्राइविंग, नशे का इस्तेमाल, हेलमेट या सीट बेल्ट ना पहनना और नाबालिग बच्चों और बच्चियों को ड्राइविंग करने देना। इसके अलावा खराब रोड्स इसके अलावा ख़राब रोड्स पर भी इल्ज़ाम धरा जाता है, जो कि सही नहीं है। होता तो अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में जहां बेहतरीन सड़कों का जाल फैला हुआ है, दुनिया के सबसे ज़्यादा ट्रैफिक हादसात रूनुमा नहीं होते। ज़रूरत इस बात की है कि हम ट्रैफिक डिपार्टमेंट की वज़ा करदा गाइडलाइंस और कवानीन पर सख्ती से अमल करें और इन रोड्स को अपने लिए और दूसरों के लिए महफूज बनाएं। डिसिप्लिन से काम लें, क्योंकि डिसिप्लिन ना हो तो दस गाड़ियां भी घंटों का जाम कर सकती हैं, जबकि डिसिप्लिन को अपनाकर सैकड़ों गाड़ियों का सफर स्मूथ बन सकता है। डिसिप्लिन और ट्रैफिक लॉज पर अमल करके हम एक बेहतर और सुरक्षित समाज को तश्कील दे सकते हैं। JK Bank का मकसद हर आम आदमी के लिए गाड़ी का हसूल मुमकिन बनाना है, ताकि तरक्की के इस दौर में आप जमाने से पीछे न रहें। लेकिन आप एक जिम्मेदार ग्राहक और जिम्मेदार शहरी का रोल निभाकर हमारी नेक नियति और आपकी तरक्की की ख्वाहिशात और अमली इक़दामात को सही साबित करें। JK Bank आपके हर सफ़र को आसान, महफूज और यादगार बनाने का ख्वाहां है।
सामीन, टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल ने दुनिया को बदल कर रख दिया है और डिजिटल इंडिया मिशन के तहत हुकूमत ज़िंदगी के हर शोबे में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल पर जोर दे रही है। JK Bank ने पिछले चंद सालों में बिल अमूम और पिछले एक साल में बिलखसूस डिजिटाइजेशन के हवाले से खातिर ख्वाह तब्दीलियां लाकर आम लोगों के लिए आसानियां पैदा की हैं और हमारे ग्राहकों के लिए बैंकिंग को निहायत ही सरल बनाया है, जिसके लिए वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ कौमी एजाज़ात से बैंक को नवाजा गया है। इस सिलसिले का एक खूबसूरत इजाफा हाल ही में मुंबई में मुनक्किदा इन्फोसिस फिनेकल इनोवेशन अवार्ड्स 2023 है, जहां प्रोसेस इनोवेशन कैटेगरी में JK Bank को गोल्ड अवार्ड से नवाजा गया। JK Bank की जानिब से ये अवार्ड बैंक के General Manager राकेश कौल ने हासिल किया। इस हवाले से अपने तासुरात बयान करते हुए बैंक के एमडी और सीईओ बलदेव प्रकाश ने कहा कि ईद की खुशियों के बीच हमारी कोशिशों को सुनहरी अक्षरों से नेशनल लेवल पर मान्यता मिलना हमारे लिए बाइस मुसर्रत और बाइस फ़ख्र है। उन्होंने कहा कि बैंक में जारी आईटी रेवोल्यूशन से आम लोगों तक सुविधाएं पहुंचाने में हम गर्व महसूस करते हैं और ये और ये सफ़र जारी रहेगा। JK Bank को मुबारकबादी देते हुए इन्फोसिस फिनेकल के सीईओ सनत राव ने कहा कि प्रोसेस इनोवेशन में बैंक की बेहतरीन कारकर्दगी ने उन्हें इस अवार्ड के काबिल बनाया है और वह वाकई इसके हकदार हैं। वाज़ेह रहे कि इस कंपटीशन में मुल्क के 43 बैंकों ने नॉमिनेशंस फाइल किए थे।
दोस्तों, टूरिज्म इंडस्ट्री जम्मू कश्मीर के लिए निहायत ही अहम है और पिछले चंद सालों में टूरिस्ट फ्लो के बढ़ने के साथ हमें एहसास हुआ कि यहाँ सयाहों के लिए दस्तयाब होटलों के कमरे कम पड़ रहे हैं, जो कि एक खुश आइंद बात है। जम्मू कश्मीर बैंक ने इस मुश्किल को हल करने के लिए एक टेलर मेड प्रोडक्ट तैयार किया है, जिसे हम J&K Bank Home Stay Finance के नाम से जानते हैं। क्या है ये लोन स्कीम, आइए जानते हैं JK Bank के credit head General Manager Ashutosh Sareen ji से। आशुतोष जी, आपका program में स्वागत है।
धन्यवाद।
आपसे जानना चाहेंगे कि ये होम स्टे फाइनेंस स्कीम है क्या?
जो सुनने वाले हैं मैं उनके लिए बताना चाहूँगा कि होम स्टे स्कीम जो है वो जम्मू कश्मीर बैंक ने टूरिस्ट इनफ्लो देखते हुए एक टेलर मेड प्रोडक्ट बनाया। इसमें टूरिज्म डिपार्टमेंट की गाइडलाइंस हैं, उनका पूरा ध्यान रखा गया और उसमें जो रूरल एरियाज़ और अर्बन एरियाज़ जहां किसी के पास भी अपना घर है और उसमें वो एक कमरा दो कमरे टूरिस्ट के लिए उसको डेवलप करना चाहता है तो उसके लिए ये स्कीम बनाई गई है।
इस स्कीम में कौन लोग एलिजिबल हैं?
जैसा मैंने अभी बताया कि जिसके पास घर है और घर में कमरे हैं जिसको वो टूरिस्ट रेजिडेंस के लिए वो यूज़ करना चाहता है, दे आर एलिजिबल.
घर है,
और इसमें जो कमरों की सीमा है वो चार है। एक समय पे चार से ज़्यादा कमरों के लिए ये लोन फैसिलिटी नहीं मिलेगी।
लेकिन इसकी सीमा आपने चार कमरों तक ही क्यों रखी हुई है?
हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल आपने किया कि चार पे ही क्यों रुक गए, पाँच, छः या दस।
रख सकते।
तो चार पे इसलिए रुके कि चार के बाद as per tourism department of J and K UT है तो उसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो लॉज या होटल में होने की इसमें रिक्वायरमेंट है। चार तक जो है उसमें भी टूरिज्म डिपार्टमेंट से परमिशन ज़रूरी है।
इस स्कीम के तहत सरीन जी आपसे जानना चाहेंगे कि कितना फाइनेंस मिल सकता है?
एक कमरे के लिए ढाई लाख रुपया मिलेगा, क्योंकि सीमा चार कमरों की है तो मैक्सिमम दस लाख है, दस लाख से ऊपर नहीं होगा।
तो दस दस लाख का फाइनेंस। और सिक्योरिटी क्या मांगते हैं आप इस लोन के लिए?
इसमें जो बैंक के पैसे से एसेट क्रिएट हुई, जो रिनोवेशन हुई, और उस पर एक प्राइमरी चार्ज रहेगा बैंक का हाइपोथिकेशन के तहत, और सीजीटीएमएसई कवर होगा जिसकी फीस जो है वो बॉरोवर को भरनी है।
हाइपोथिकेशन। आपसे जानना चाहेंगे कि इस लोन की रिपेमेंट के लिए कितना समय रखा गया है और क्या कोई मॉरेटोरियम भी दिया जाता है?
जी हाँ, बिल्कुल, छः महीने का मॉरेटोरियम मिलेगा और उसके बाद साठ किश्तों में ये पैसा वापस करना है। तो टोटल लोन पीरियड जो है वो साढ़े पाँच साल का रहेगा।
तो इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया। लेकिन जाते जाते आपसे जानना चाहेंगे कि स्कीम के हवाले से कोई ख़ास पैगाम देना चाहेंगे आप सामीन को?
जी बिल्कुल, इस बात से कोई भी इनकार नहीं करेगा कि जम्मू कश्मीर में टूरिज़्म का बहुत पोटेंशियल है और मेरी ऊपर वाले से यही दुआ है कि जो टूरिस्ट इनफ्लो पिछले कुछ सालों से चल रहा है ये आने वाले सालों साल तक चलता रहे। मेरी तरफ से एक गुजारिश यही रहेगी कि घर जिनके पास है रूरल एरियाज़ में पर्टिकुलरली एक कमरा दो कमरे वो उसमें as a tourist home stay उसको डेवलप करें। बैंक से आपको आसान शर्तों पे लोन की फैसिलिटी सुविधा मुयस्सर हो रही है और उससे आपकी एक इनकम भी बढ़ेगी और साथ साथ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी बढ़ेगी। धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया।
सामीन, बदलते वक्त में पैसे के नकदी लेन देन की जगह डिजिटल और ऑल्टरनेट चैनल्स ने ले ली है, जो काफ़ी आसान और महफूज होने के साथ साथ वक्त और एनर्जी बचाने में बहुत मददगार साबित हुई हैं। और JK Bank ने टेक्नोलॉजी को बरोए कार लाते हुए आम लोगों तक इन सहूलियात की रसाई और इस्तेमाल में कलीदी रोल निभाया है। इस सिलसिले में गुज़िश्ता हफ्ते ईद की आमद से कबल कश्मीर डिवीजन में एक खुसूसी क्यू आर कोड मुहिम का आगाज़ किया गया, जिसे बैंक की जनरल मैनेजर और डिविजनल हेड बराए कश्मीर तबस्सुम नज़ीर ने जोनल हेड्स इम्तियाज़ अहमद भट्ट, तारिक अली, शबीर अहमद, खुर्शीद मुजफ्फर, सादत पामपोरी, बैंक के चीफ डिजिटल ऑफिसर नवीद जरगर और क्लस्टर हेड्स की मौजूदगी में किया।
और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लद्दाख के जोनल हेड डॉर्जे आंगचुक और Kargil के क्लस्टर हेड भी जुड़े थे। इस मौके पर बोलते हुए General Manager तबस्सुम नज़ीर ने कहा कि नए दौर में आसान लेन देन के लिए क्यूआर कोड्स की काफ़ी अहमियत है और छोटे से छोटे रेडी वाले, छापड़ी फरोश, ठेले वालों से लेकर बड़े बड़े शॉप्स में इसका इस्तेमाल मकबूल हो रहा है। JK Bank इस मुहिम के तहत अपने सभी छोटे बड़े ग्राहकों को क्यूआर कोड की तरफ न सिर्फ रागिब करेगा बल्कि बर वक्त इंस्टॉल करके एक्टिवेट भी कराएगा। इस मुहिम के पहले ही दिन बैंक ने तीन हज़ार से जायद क्यूआर कोड्स इंस्टॉल करके शानदार कारकर्दगी का आगाज़ किया और ये मुहिम सुरत से जारी रहेगी।
1938 से J&K Bank लिख रहा है कामयाबियों की दास्तान, इंस्पिरेशनल स्टोरीज पर मबनी सीरीज Meri Kahani Meri Zubaani में आज सुने पुलवामा के Agripreneur मोहम्मद Ashraf Thoker की कामयाबी की कहानी उन्हीं की जुबानी।
मैं खुशकिस्मत था कि मेरे घर में पहले साठ सत्तर साल से सेब निकल रही थी। मेरे वालिद साहब के पास बगीचे थे। ट्रेडिशनल आर्चर्ड्स में ये जब सेब कम आना शुरू हो गया तो हम भी इस तलाश में थे कि कोई ऐसा तरीका मत है कि जिसे हम अपनी ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल करें, क्योंकि उस टाइम मतलब पैसा भी उतना नहीं था कि हम बगीचे लगाते। फिर एक कॉन्फ्रेंस में जब गया था मैं वहाँ S K I C C, J K bank chairman भी थे उस टाइम, तो उन्होंने वहाँ अनाउंसमेंट किया कि हम इसमें सब मतलब आपको फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे। मैंने personally I have also availed the loan facility from JK Bank Karimabad. Finally हमने ट्रेडिशनल आर्चर्ड्स काट लिए, अल्टीमेटली तो रिप्लेस किया उसको high density apple plantation scheme से। नौजवानों से मेरी अपील है कि जिनके ऊपर नौकरी का जुनून चढ़ा हुआ है वो न सिर्फ इसमें अपने लिए रोजगार कमा सकते हैं, वो दूसरों को भी रोजगार प्रोवाइड कर सकते हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जम्मू कश्मीर बैंक का, जिन्होंने मेरे को एक कामयाब एंटरप्रेन्योर बनाने में इसमें मदद की, हमारा हाथ भी थामा और हमारी कदम कदम पे रहनुमाई की।
आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर करें और Meri Kahani at J K B mail dot com. Select होने पर सुनेगा सारा जहां आपकी कामयाबी की अनोखी दास्तान। J&K Bank, आपका अपना बैंक।
सामीन, जम्मू कश्मीर बैंक की सब्सिडरी JKBFSL का क़याम JK Bank के ग्राहकों और आम लोगों को शेयर ट्रेडिंग, म्यूचुअल फंड्स और दीगर इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस के बारे में जानकारी देना और फैसिलिटेट कराने की गर्ज से किया गया है। बदलते वक्त के साथ साथ जब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने ज़िंदगी के हर मैदान में हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ रोनुमा की हैं, तो वक्त के तकाज़ों से हम आहंग होते हुए JKBFSL ने JKB mGROW नामी ऑनलाइन ऐप शुरू कर दी, जिससे घर बैठे आप ट्रेडिंग अकाउंट भी खोल सकते हैं और शेयर्स के अलावा म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स भी आसानी से कर सकते हैं। JKB mGROW नामी इस ऐप को JK Bank के MD and CEO Baldev Prakash ने, जो कि JKBFSL के चेयरमैन भी हैं, ने General Manager सईद रईस मकबूल और सईद शफात रुफाई, डीजीएम्स मंजू गुप्ता, सपना गुप्ता और जेकेबीएफएसएल के एमडी सईद आदिल अंद्राबी की मौजूदगी में किया और उम्मीद जाहिर की कि इस सरल ऐप से आम लोगों को सुविधा होगी और मुल्क में म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स की तरफ बढ़ते रुझान में हमारे क्षेत्र के लोग किसी प्रकार से पीछे नहीं रहेंगे। इस मौके पर जेकेबीएफएसएल के एमडी सईद आदिल अंद्राबी ने एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए जेकेबी एमग्रो के खद्दोखाल के बारे में मुफस्सल जानकारी दी।
एक ज़रूरी इतला, अगर आप सरकार की तरफ से मुख्तलिफ स्कीमों में से किसी भी स्कीम से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं जिसका मुआवजा आपके बैंक अकाउंट में डीबीटी यानी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र की बदौलत आता है, तो आज ही अपने नज़दीकी जम्मू कश्मीर बैंक की शाख या फिर नज़दीकी खिदमत सेंटर पे जाके अपना आधार कार्ड लेके पहुंचे और अपने अकाउंट को आधार से लिंक करवाए।
और अब इनामी सवाल की बारी।
दोस्तों, पिछले हफ्ते के शुमारे में हमने आपसे पूछा था कि हालिया दिनों एलजी लद्दाख के हाथों इनॉग्रेट की गई JK Bank की मोबाइल ब्रांच का नाम क्या है।
इस सवाल का सही जवाब है JK Bank ऑन व्हील्स।
दोस्तों, इस हवाले से हमें काफ़ी सारे जवाबात ईमेल के जरिए मौसूल हुए और लकी ड्रॉ के जरिए चुने गए आज के हमारे तीन विनर्स हैं।
कश्मीर डिवीजन से कुलगाम के गुलाम मोहम्मद डार, जम्मू डिवीजन से उधमपुर के गोपाल दास शर्मा और लद्दाख से Kargil के शहनवाज अली।
इनाम जीतने वाले सभी दोस्तों को हमारी तरफ से इनाम बहुत बहुत मुबारक।
और अब आज का इनामी सवाल।
दोस्तों, आपको बताना होगा कि हालिया दिनों मुनक्किदा इन्फोसिस फिनेकल इनोवेशन अवार्ड्स 2023 में J&K Bank को कौन सा अवार्ड मिला।
आपके ऑप्शंस हैं ब्रॉन्ज अवार्ड, सिल्वर अवार्ड या गोल्ड अवार्ड।
आपके जवाबात हमें 5 जुलाई 2023 बुधवार शाम 5 बजे तक ईमेल के जरिए पहुंच जाने चाहिए।
हमारा ईमेल एड्रेस है jkbankdiary@jkbmail.com।
तो लेते हैं आपसे रुखसत अगली इतवार तक। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ हमारी 24/7 बैंकिंग सर्विसेज के जरिए और किसी भी मजीद जानकारी के लिए डायल कीजिए हमारा टोल फ्री नंबर
1800 890 2122।
लाड साहब से कहो स्टार्टअप के सपने से नींद खुले तो दुकान आ जाए।
उसकी सुबह ही J&K Bank से बात हुई है।
अरे कुछ नहीं रखा इसमें।
सर, बैंक को आपका स्टार्टअप आइडिया अच्छा लगा। कैपिटल के लिए बात करने आप एक बार बैंक विजिट कीजिए।
अगर उड़ान का इरादा है तो पंख देना हम जानते हैं। J&K Bank, आप लोगों का बैंक।
अभी आप सुन रहे थे JK Bank Diary, पेशकश corporate communication department, J&K Bank.